जहांसी में समाझवादी पार्टी के पूर्ब विधायक दीप्नाइंड सिंग यादों की मुसीबतें कम होने का नाम नहीं ले रही है जिलापरिशासन द्वारा लगातार उनके बिरुद्ध ताबर्टोड कारवाई की जा रही है कुछे दिन पूर्भी जिला परिशासन द्वारा लगबख 237 करोड की संपत्ती को कुर्प किया गया और इसके बाद फिर से जहासी के मौट थाना छेतर अंतरगत उनके पैतर गाउं में लगबख 37 करोड रुपे की संपत्ती को जिला परिशासन ने कुर्प करने की कारवाई की है समाजवादी पार्टी के कद्दावर निता और करोठा के पूर्पिदाएक दीपनार सिंग यादो के खिलाप जिला परिशासन द्वारा गेंगश्टर की कारवाई की गई है जिसके बाद उनके द्वारा जित की गई संपत्ती को चिन्यत करके कारवाई की जा रही है जिसके चलते बिगत कुछ दिन पूर्प जिला परिशासन द्वारा लगबग 237 करोड रुपे की संपत्ती को कुर्ख किया गया और अब उनके मौट थाना चेत्र इस्थित्र ग्राम बढ़ावली में दो जगए पर चल संपत्ती को कुर्ख किया गया जिसकी बाजार में की करती है वो कुर्ख कर ली गई है यह जमीन बैनामी जमीन है और इसको अबयत तरीके से इन्होंने अर्जित किया है जिसको जिलातकारी मौट द्वारा कुर्ख करके आदेश दिया गया है तो आज सब सीच कर दी गई है यह करीब तैसील मोट में 11 पहले से इनके 11 इस्तानों करीब 35 हेक्टर जमीन है इसकी कीमत है बजारू कीमत है शेयंटिस करोड़ सतर लाग रुपए है जिसको चिन्नित करके सीच कर दिया हुए है इसके अलाब किसी और की जमीन उक्रिके की गई है नए जो आदेश दीयम साब ने दिये है वही जमीन की सीच की गई है डीपनार्